This is R K Shukla, ex faculty of Allen as well as Aakash. अभी हम लोग बात करने वाले हैं NEET 2022 के बारे में। एग्जामिनेशन बिल्कुल आपके सामने है, बिल्कुल आपके करीब है। अब इस समय अगर मैं कोटा के बारे में बात करूं, पूरे देश के बारे में बात करूं, तो बच्चों की दो तरह की मेंटेलिटी है। कुछ बच्चे जिन्होंने साल भर तैयार किया है, प्रिपेयर किया है और बार-बार रिवीजन भी किया है, अच्छे ढंग से प्रिपेयर किया है, वो बच्चे सुबह से लेकर शाम तक लगातार पढ़ाई कर रहे हैं और शाम तक पढ़ने के बाद, रात तक पढ़ने के बाद सोने से पहले उनको ऐसा लगता है कि आज हम कुछ भी नहीं पढ़ पाए या जो हमारे टारगेट थे वो पूरे नहीं हो पाए। अगर आपको ऐसा लगता है और लगातार आपका मन पढ़ाई में लगा हुआ रहता है और बिल्कुल भी डेविएशन नहीं होता, तो मान लीजिए आप बिल्कुल सही ट्रैक पे जा रहे हैं। बट जो आ, दूसरी साइड में जो बच्चे हैं उनके बारे में भी मैं थोड़ी सी बात करना चाहूँगा। वो बच्चे जो साल भर बहुत अच्छे से तैयारी नहीं कर पाए या जिनका रिवीजन, जिनकी तैयारी प्रॉपर नहीं रही, अब उन बच्चों को ऐसा लगना शुरू हो गया है, ऐसा लग रहा है कि बाजी हमारे हाथ से निकल चुकी है और एक तरह का डिप्रेशन, एक तरह का टेंशन बच्चों के दिमाग में है और बच्चे पढ़ाई बिल्कुल बंद कर चुके हैं और ये सोचते हैं कि भाई अब हम 2023 पर फोकस करेंगे। उन बच्चों से कुछ मैं कहना चाहूँगा, अगर ऐसा आप सोचते हो तो आप बहुत ही गलत सोचते हो। अभी आपके सामने 14-15 डेज का टाइम है और अगर इसका आप सही ढंग से इस्तेमाल करते हो तो निश्चित रूप से आप बेहतर परफॉर्म कर सकते हो। अब सवाल इस बात का है कि इसका आप सही ढंग से इस्तेमाल कैसे करोगे, तो उसके बारे में कुछ बातें मैं आपसे करना चाहता हूं। देखो, अगर आपकी तैयारी परफेक्ट नहीं है तो अब पूरा सिलेबस पढ़ने के बारे में या उसकी तैयारी करने के बजाय बेहतर यह है कि एनसीईआरटी के जो खास खास टॉपिक है, जो खास खास चैप्टर हैं और चैप्टर के जो खास खास पॉइंट है, आप केवल उनको तैयारी करें, बाकी सबको आप छोड़ दें। अगर आप पूरा तैयार करने का प्रयास अभी भी करोगे तो आपकी स्थिति ऐसी हो जाएगी कि आप जरा भी नहीं पढ़ पाओगे, आपका मन पढ़ाई में नहीं लगेगा। तो आपको लगता है कि 14-15 डेज में आप जितना तैयार कर सकते हो उतना ही आप सेलेक्ट करो और पूरा Biology में जो खास खास पॉइंट है उन्हें आप तैयार करने का प्रयास करो। मेरे दो वीडियो Zoology और Botany के खास खास पॉइंट के बारे में मैं बना चुका हूं, जो जो मेरे NEET Vinayak यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में स्ट्रेटेजी वाले उसमें स्ट्रेटेजी वाले लिस्ट में आपको मिल जाएगा। तो उनको देखकर भी आप टॉपिक को सिलेक्ट कर सकते हो। आप ये तय कर सकते हो कि डाइजेशन में कौन-कौन सा पॉइंट आपको पढ़ना है या रेस्पिरेशन या एक्सक्रीशन में से कौन-कौन सा पॉइंट आपको पढ़ना है। तो अगर ऐसा आप करते हो तो निश्चित रूप से फिर से आपका मन लगना चालू हो जाएगा और अगर फिर से पढ़ाई आपकी लाइन पर आने लग जाए तो याद रखना अभी टेन फिफ्टीन डेज का टाइम आपके सामने है और उतने टाइम में काफ़ी कुछ आप लोग कर सकते हो।
Got it my point? अभी मैं बात करने वाला हूं ANIMAL KINGDOM के बारे में। अगले आधा घंटे में हम लोग बात करेंगे ANIMAL KINGDOM के बारे में और, और ये, ये मेरा दावा है कि इस आधा घंटे में ANIMAL KINGDOM जिन बच्चों को कठिन लगता है उनको आसान लगना शुरू हो जाएगा। आपके जो भी कंफ्यूजन है वो दूर होंगे और आप बेहतर ढंग से प्रिपेयर कर पाओगे। तो चलिए बात करते हैं ANIMAL KINGDOM के बारे में। चलिए बात करते हैं ANIMAL KINGDOM के बारे में। कुल मिलाकर थर्टी फोर्टी मिनट का ये वीडियो है और इसमें पूरा ANIMAL KINGDOM कम से कम उतना आपका तैयार हो जाएगा जितना कि आपको NEET 2022 के लिए जरूरत है। ठीक है, इसमें सारे फाइलम को, सारे एनिमल को कंपाइल करके मैंने ऐसा मैंने डाला है। तो हो सकता है कहीं आपको ऐसा लगे कि कुछ अलग तरह से हम प्रिपेयर कर रहे हैं, लेकिन अगर एक बार पूरा ध्यान से इस वीडियो को आप देखेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि हम जिस डायरेक्शन में जा रहे हैं हम सही डायरेक्शन पर जा रहे हैं और उस तरीके से हम तैयारी कर रहे हैं जिससे NEET की तैयारी करना बहुत आसानी हो, आसान हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं हम लोग ANIMAL KINGDOM के बारे में। देखो, सबसे पहले ANIMAL KINGDOM में हमें फाइलम के नेम परफेक्टली और सीक्वेंसली याद होना चाहिए, क्योंकि टैक्सोनॉमी को याद करने में फाइनल के सीक्वेंसली नेम का बहुत इंपॉर्टेंस है। तो हम लोग सेंटर लाइन पर चलते हैं और सेंटर लाइन पर एक फॉर्मूला है P C C palm E H C. अच्छी तरह से इस फॉर्मूले को याद करना है। यहाँ P for Porifera, C for Coelenterata and another C for Ctenophora. This another P Platyhelminthes, A for Aschelminthes, A for Annelida, A for Arthropoda and M for Mollusca, and E for Echinodermata, H for Hemichordata and C for Chordata. ठीक है, तो इस सीक्वेंस में इस फॉर्मूले को याद कर लेना है, P C C palm E H C, और <clears throat> सारे फाइलम के नाम आपके फिंगर टिप पर आ जाएंगे। फिर उसके बाद हमें अलग अलग कैटेगरी का डिस्कशन करना है, कॉर्डेट की अलग अलग कैटेगरी का। तो इसका फॉर्मूला मैंने डिस्कस डेवलप किया U C C परम, U for Urochordata, first C for Cephalochordata, second C for Cyclostomata, P for Pisces, A for Amphibia, R for Reptilia, A for Aves and M for Mammalia. Got it my point? अब सबसे पहले कैरेक्टर पर हम लोग आ रहे हैं। पहला कैरेक्टर है हैबिट एंड हैबिटेट। ये फर्स्ट कैरेक्टर है, अच्छी तरह से याद रखना, हैबिट एंड हैबिटेट। ठीक है, तो हमें बहुत सारा हैबिट एंड हैबिटेट है ANIMAL KINGDOM में, उसमें से हमें दो ही कैटेगरी को याद करना है। पहला एक्सक्लूसिवली मैराइन, एक्सक्लूसिवली मरीन, जिसके सभी एनिमल सी वाटर में पाए जाते हैं एक आध को छोड़कर। इसमें तीन फाइलम आता है, टीनोफोरा, इकाइनोडर्मेटा और हेमिकॉर्डेटा, और बहुत बार इसके ऊपर क्वेश्चन आया है। उसमें याद रखना इकाइनोडर्मेटा का एक एनिमल है साइनेप्टा सिमलिस, जिस जो फ्रेश वाटर में पाया जाता है। सेकंड कैटेगरी आती है मरीन, जिसमें एक ही फाइलम आता है पॉरीफेरा। इसके अधिकांश एनिमल मरीन वाटर में हैं, बट कुछ एनिमल फ्रेश वाटर में भी हैं।
ठीक है, फिर उसके बाद हम बात करते हैं symmetry in animal kingdom Animalia. अब अगर सिमेट्री को आप डिटेल में डाल जाना चाहते हैं, जा, जानना चाहते हैं तो याद रखना आ, मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाएं, ANIMAL KINGDOM में जाएं, उसमें एक वीडियो है बेसिक्स ऑफ टैक्सोनॉमी, तो उसमें आपके ये सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। यहां पर अभी हम बात कर रहे हैं NEET 2022, तो हम चीजों को समराइज करने का प्रयास कर रहे हैं। ठीक है, तो फाइलम पॉरीफेरा में सिमेट्री कैसा है? एसिमेट्री। एसिमेट्री क्या है आप चाहें तो उस वीडियो में जाकर देख सकते हैं। Phylum Coelenterata and phylum Ctenophora radial symmetry, phylum Porifera, Aschelminthes, phylum Platyhelminthes, sorry phylum Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Hemichordata, Chordata, इन सभी फाइलम में कैसा है? बायलेटरल सिमेट्री है। बट याद रखना इकाइनोडर्मेटा के बाइपेनेरिया लार्वा में कैसा सिमेट्री है? बायलेटरल सिमेट्री है, बट इसके एडल्ट में पेंटामेरस रेडियल सिमेट्री पाई जाती है। ठीक है, फिर हम बात करें सीलोम इन किंगडम एनिमेलिया के बारे में, तो याद रखना PCCP, Porifera, Coelenterata, Ctenophora and Platyhelminthes, acoelomate means coelom is exclusively absent. Aschelminthes में स्यूडोसीलोम, फॉल्स सीलोम पाई जाती है। इसका डेफिनेशन क्या है, क्या मतलब है, वो आप बेसिक्स ऑफ टैक्सोनॉमी के डिटेल वीडियो में जाकर देख सकते हैं। A for Annelida, Arthropoda and Mollusca true coelomate, और उसमें भी कौन सा ट्रू सीलोम है? साइजोसीलस। और इकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा, कॉर्डेटा में ट्रू सीलोमेट कौन सा सीलोम है? एंटेरोसीलस। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी हम अब हम बात करें body organisation level of kingdom Animalia, तो याद रखना इसमें हमने फाइलम प्रोटोजोआ को भी शामिल कर लिया है। First P for phylum Protozoa कैसा है? ए सेलुलर और unicellular. Second P phylum Porifera means cellular, and Coelenterata and Ctenophora tissue level. Phylum Platyhelminthes अकेला फाइलम है जिसमें ऑर्गन लेवल होता है, बट कुछ लोग इसको ऑर्गन सिस्टम लेवल भी मानते हैं, तो कभी सभी क्वेश्चन भी आता है, तो मैंने यहां दोनों लिख दिया, ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम लेवल। और उसके बाद फिर उसके बाद Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Chordata हो जाएगा ऑर्गन सिस्टम लेवल। ठीक है, फिर बात करते हैं बॉडी फॉर्म। बॉडी फॉर्म में याद रखना फाइलम पॉरीफेरा कैसा है? स्पॉन्ज। फाइलम टीनोफोरा में, में पॉलिप और मेड्यूसा। फाइलम सिलेंट्रेटा में polyp and medusa. Phylum Ctenophora में कॉम्ब जेली। फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीस में फ्लैट वॉर्म। फाइलम एस्केहेलमिन्थीस में राउंड वॉर्म। फाइलम इकाइनोडर्मेटा में स्टारफिश एंड हेमिकॉर्डेटा में टंग वॉर्म। ये सारे आपको याद रखना है। फिर बात करेंगे germ layer in kingdom Animalia, तो याद रखना पीसीसी, पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा डिप्लोब्लास्टिक एनिमल हैं, मतलब इनका इनका जो बॉडी वॉल है दो ही लेयर से बनता है, एक्टोडर्म और endoderm. Mesoderm is exclusively absent. उसके अलावा जितने भी एनिमल हैं वो ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, मतलब उनमें एक्टोडर्म भी है, मेसोडर्म भी और एंडोडर्म भी। इस कैटेगरी में प्लेटीहेलमिन्थीज से लेकर कॉर्डेटा, कॉर्डेटा तक के सारे फाइलम याद आ जाएगा, सारे फाइलम आ जाएंगे। फिर हम बात करेंगे type of digestion in animal kingdom. तो याद रखना अगर डाइजेशन सेल के अंदर होता है then this is called as intracellular digestion, और ये किसमें, phylum protozoa and phylum Porifera. अगर सेल के अंदर और बाहर, पहले सेल के बाहर होता है उसके बाद सेल के अंदर होता है, then this is called as intracellular as well as extracellular. ये फाइलम सिलेंट्रेटा और फाइलम टीनोफोरा। और उसके बाद के जितने भी फाइलम हैं उनमें एलिमेंट्री कैनाल, एलिमेंट्री कैनाल मतलब सेल के बाहर डाइजेशन होता है, and such kind of digestion is called as extracellular digestion. इसमें प्लेटीहेलमिन्थीज से लेकर कॉर्डेटा, कॉर्डेटा तक के सारे फाइलम आ जाएंगे। फिर बात करेंगे animal canal, alimentary canal in animal kingdom. ठीक है, तो याद रखना पहला category PCC, Porifera, Coelenterata and Ctenophora. Animal without alimentary canal, there is no alimentary canal in this category. Fourth one phylum Platyhelminthes. याद रखना फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीज के कुछ एनिमल जैसे साइकोन में इनकम्प्लीट एलिमेंट्री कैनाल होती है, means mouth is found but anus is absent. फिर, आ, फिर जो है एस्केहेलमिन्थीज से लेकर कॉर्डेटा तक complete alimentary canal is found, means alimentary canal है बोथ माउथ एंड एनस। फिर उसके बाद हम बात करेंगे excretory organ in kingdom Animalia. तो याद रखना animal without specific excretory organ phylum Porifera से लेकर सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा और इकाइनोडर्मेटा, ये चार फाइलम हैं जिनमें वेल डिफाइंड एक्सक्रीटरी ऑर्गन नहीं पाया जाता। फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीस की बात करें तो इसमें क्या है, फ्लेम सेल और प्रोटोनेफ्रिडिया। फाइलम एस्केहेलमिन्थीस की बात करें तो रेनेट सेल और H shape single cell. Phylum Annelida की बात करें तो नेफ्रिडिया। फाइलम आर्थ्रोपोडा की बात करें तो इंसेक्टा में मैल्पीजियन ट्यूब्यूल, क्रस्टेशिया में ग्रीन ग्लैंड और अरेक्निडा में कॉक्सल ग्लैंड। ठीक है, फिर बात करें फाइलम मोलस्का तो इसका, इसका जो मेन ऑर्गन है ऑर्गन ऑफ बोजानस और kidney like structure, second one organ of Keber, then gills according to NCERT. Phylum Hemichordata में प्रोबोसिस ग्लैंड और सिंगल ग्लोमेरुलस, यूरोकॉर्डेटा में न्यूरल ग्लैंड और सिफेलोकॉर्डेटा में नेफ्रिडिया विद सोलेनोसाइट, और प्योर कॉर्डेटा की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, किडनी हो जाएगा। ठीक है, चलो फिर बात करते हैं respiratory organ in kingdom Animalia. Animal without specific respiratory organ. याद रखना फाइलम पॉरीफेरा से लेकर फाइलम एनिलिडा तक स्पेसिफिक रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं पाया जाता। हालांकि फाइलम एनिलिडा में एनसीईआरटी ने उसके क्यूटिकल को रेस्पिरेटरी ऑर्गन लिखा है, बट वास्तविकता यह है कि पहला जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन है it is found in phylum Arthropoda. इसमें इंसेक्टा में ट्रेकियल सिस्टम, क्रस्टेशिया में गिल एंड एबिपोडाइट, अरेक्निडा में बुक लंग एंड, uh, मीरोस्टोमाटा जिसमें लिम्यूलस आता है, इसमें बुक गिल है। फाइलम मोलस्का की बात करूं तो गिल्स एंड पल्मोनरी सेक। अगर मैं फाइलम इकाइनोडर्मेटा की बात करता हूं तो general body surface, respiratory tree, branchiae and papillae, और इनमें से एक भी वेल डिफाइंड रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं है। So sometime it is considered respiratory organ is absent in phylum Echinodermata. अगर फाइलम हेमिकॉर्डेटा की बात करते हो तो गिल, फाइलम कॉर्डेटा की बात करते हो तो pulmonary respiration by lung, branchial respiration by gill and cutaneous respiration by skin. Got it? चलिए फिर बात करते हैं type of circulation in kingdom Animalia. तो याद रखना फाइलम विदाउट ब्लड सर्कुलेशन, इसमें कौन कौन आता है? Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes. First time circulatory system is found in Annelida. तो याद रखना क्लोज टाइप का सर्कुलेशन किसमें? Number one Annelida, number two cephalopod mollusc and number third Chordata except Urochordata. और ओपन टाइप का सर्कुलेशन किसमें? Phylum Arthropoda, Mollusca except Cephalopoda, Echinodermata, Hemichordata and Urochordata. Urochordata इन सारी कैटेगरी में सर्कुलेशन किस तरह का है? याद रखना इन सारी कैटेगरी में सर्कुलेशन ओपन टाइप का है। फिर रेस्पिरेटरी पिगमेंट के बारे में बात करते हैं तो याद रखना हीमोग्लोबिन किस किस में पाया जाता है? एनिलिडा, इकाइनोडर्मेटा एंड कॉर्डेटा। लेकिन एनिलिडा में ये, एनिलिडा और इकाइनोडर्मेटा में ये ब्लड प्लाज्मा में घुला हुआ है, जबकि हेम, जबकि जो है कॉर्डेटा में ये आरबीसी के अंदर है। और हीमोसाइनिन किसमें है? Arthropoda except insecta. Insecta मतलब कॉकरोच, और कॉकरोच में रेस, कॉकरोच के ब्लड में रेस्पिरेटरी पिगमेंट नहीं पाया जाता, तो इसका ब्लड कैसा होता है? कलरलेस होता है। और याद रखना मच्छर को जब आप मारते हो तो आपके हाथ पर लाल ब्लड आ जाता है, वो मच्छर का नहीं है, वो आपका ब्लड है जो जिसको मच्छर ने सक किया है। मच्छर मॉस्किटो के ब्लड का ब्लड कैसा होता है? कलरलेस होता है। हीमोग्लोबिन का कलर कैसा है? रेड, हीमोसाइनिन का ब्लू, और हीमोग्लोबिन का जो मेटेलिक आयन है फेरस आयरन, और हीमोग्लोबिन का क्या है? कॉपर। ठीक है, फिर हम बात करते हैं neurons and nervous system in kingdom Animalia. याद रखना पॉरीफेरा में कोई न्यूरॉन भी नहीं है और नर्वस सिस्टम भी नहीं है। सिलेंटेटा और टीनोफोरा में non polar neuron, so first time neuron is found in Coelenterata. Incomplete nervous system is found in Platyhelminthes as well as Aschelminthes, और एनिलिडा से लेकर कॉर्डेटा तक complete nervous system is found. फिर सेंसरी ऑर्गन के बारे में बात करेंगे तो इसमें एक ही पॉइंट आपको याद रखना, first time sensory organ are found in Dugesia और प्लेनेरिया और फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीस, और इसमें plenty of sensory organ are there. ठीक है, फिर बात करेंगे type of animal. Type of animal में याद रखना पहला कैटेगरी मोनोसियस और हर्माफ्रोडाइट और बाइसेक्सुअल। इसमें फाइलम पॉरीफेरा से लेकर फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीस तक के फाइलम आ जाते हैं।
डायोसियस और यूनिसेक्सुअल और सेपरेट सेक्स में एस्केहेलमिन्थीस से कॉर्डेटा एक्सेप्ट एनिलिडा। और अगर आप एनिलिडा की बात करते हो तो इसमें मोनोसियस एनिमल भी है और डायोसियस एनिमल भी। फिर हम बात करें टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन, तो याद रखना पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा और प्लेटीहेलमिन्थीस, इन तीन फाइलम में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होता है और सेक्सुअल भी होता है। पॉरीफेरा में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है? बडिंग और जेम्यूल फॉर्मेशन से। ये एनसीईआरटी का इंफॉर्मेशन है। और, अ, प्लेटीहेलमिन्थीस के बाद के जितने भी फाइलम हैं, म, म, उसके अलावा टीनोफोरा और एस्केहेलमिन्थीस से लेकर कॉर्डेटा, इन सभी में ओनली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। फिर हम बात करेंगे किसके बारे में? Type of fertilisation. अगर एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन के बारे में बात करें, ये इसके ऊपर बहुत क्वेश्चन आता है, तो टीनोफोरा, एनिलिडा, एकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा में external fertilisation. Internal fertilisation Porifera, Aschelminthes, Arthropoda और कॉर्डेटा। और external and, and internal both Coelenterata, Platyhelminthes और मोलस्का। ठीक है, फिर बात करेंगे किसके बारे में? टाइप ऑफ डेवलपमेंट। तो याद रखना इनडायरेक्ट टाइप का डेवलपमेंट किसमें है? Porifera, Ctenophora, Platyhelminthes, Mollusca, Echinodermata और Hemichordata. What's the meaning of indirect type of development? Means larva is found. Direct vertebrata except Cyclostomata and Amphibia. और डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों अगर हैं तो Coelenterata, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda and Chordata. ठीक है, फिर बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लार्वा ऑफ किंगडम एनिमेलिया। तो याद रखना पॉरीफेरा का लार्वा क्या है? पैरेन्काइम्यूला इन ल्यूकोसोलेनिया और एम्फीब्लास्टुला इन साइकोन। अगर मैं सिलेंट्रेटा की बात करूं तो याद रखना ओबेलिया में प्लेन्यूला और ऑरेलिया में इफाइरा। टीनोफोरा की बात करूं तो साइडिपिड, प्लेटीहेलमिन्थीस की बात करूं तो मिरासिडियम स्पोरोसिस्ट जो कि पीडोजेनेटिक लार्वा है, रेडिया भी पीडोजेनेटिक लार्वा है, सर्केरिया एंड मेटासर्केरिया। एस्केहेलमिन्थीस की बात करूं तो जुवेनाइल और रेब्डिटिफॉर्म लार्वा, और एनिलिडा की बात करूं तो ट्रोकोफोर। ठीक है, फिर मैं बात करूं किसके बारे में? फाइलम आर्थ्रोपोडा में ब-, बटरफ्लाई एंड सिल्क वॉर्म का लार्वा है कैटरपिलर, हाउस फ्लाई में मैगट, मॉस्किटो का रिगलर और नॉप्लियस किसका लार्वा है? प्रोन का है। मोलस्का में ट्रोकोफोर, इकाइनोडर्मेटा में डिप्लूरुला, ब्रैक्यूलेरिया एंड बाइपेनेरिया। याद रखना लार्वा इन ANIMAL KINGDOM बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हेमिकॉर्डेटा में टॉर्निया, यूरोकॉ-, टॉर्नेरिया, यूरोकॉर्डेटा में एसिडियन टैडपोल एंड सेफेलोपोडा में टैडपोल लाइक लार्वा। फिर बा-, फिर बात करते हैं साइक्लोस्टोमेटा, तो एमोसिटी लार्वा ये नियोटेनिक लार्वा है। ठीक है, और एम्फीबिया की बात करें तो tadpole larva and axolotl larva ये भी नियोटेनिक लार्वा है। अब थोड़ा सा हम बात कर लें पीडोजेनेटिक लार्वा के बारे में। If larva have capacity for asexual reproduction, then such kind of larva is called as pedogenetic larva. Best example is sporocyst and redia of Platyhelminthes. And if adult have Larval character, retention of larval character is there, then, uh, this is called as neoteny. तो इसका बेस्ट एग्जांपल क्या है, एमोसिटी एंड एक्सोलोटल लार्वा। ठीक है, फिर हम बात करेंगे कुछ, अब यह, अब थोड़ा सा बात कॉर्डेट के कैरेक्टर के बारे में बात करेंगे। तो इसमें पहला कैरेक्टर है फेरेंजियल गिल स्लिट, और कॉर्डेटा का हमारा फॉर्मूला है यूरो, यूसीसी परम, means Urochordata, Cephalochordata, Cyclostomata, Pisces, Amphibia, Reptilia, Aves और मैमेलिया। तो याद रखना यूरोकॉर्डेटा में लार्वा और एडल्ट दोनों में फेरेंजियल गिल स्लिट पाए जाते हैं, और एडल्ट में लगभग 2 lakh means maximum number of means maximum number maximum number of gill slit are found in adult of this Urochordata. अगर मैं सेफेलोकॉर्डेटा की बात करूं तो याद रखना इसमें गिल है, गिल विदाउट गिल स्लिट, और ये larva gill slit without gill, sorry gill slit without gill है, और ये लार्वा में भी है और एडल्ट में भी है। अगर आप साइक्लोस्टोमेटा की बात करते हो तो इसमें लार्वा और एडल्ट दोनों में गिल है, और एडल्ट में 6 टू 15 पेयर गिल है। अगर आप बात करते हो, अगर आप बात करते हो पाइसिस के बारे में तो याद रखना in Chondrichthyes 5 to 7 pair gill slit without operculum, operculum इसमें नहीं पाया जाता, जबकि ऑस्टियक्थिस में 4 to 7 pair gill slit with operculum. और अगर आप एम्फीबिया की बात करते हो तो केवल लार्वा में है, और अगर रेप्टिलिया, एबिस और मैमेलिया की बात करते हो तो gill slits are found only in embryo. Then notochord in Chordata, we are, this time we are discussing about chord, fundamental chordate character. तो याद रखना नोटोकॉर्ड यूरोकॉर्डेटा के केवल लार्वल टेल में है, कॉर्डेट और हेमिकॉर्डेटा में ये नहीं पाया जाता। सिफेलोकॉर्डेटा और साइक्लोस्टोमेटा में ये लार्वा में भी है और एडल्ट में भी है, मतलब लाइफ लॉन्ग होता है। अगर आप प्लेटीहेलमिंथ, अगर आप प्लेटीहेलमिंथ, अगर आप बात करते हो किसके बारे में, पाइसिस के बारे में बात करते हो, तो याद रखना कॉन्ड्रिक्थीस में ये एम्ब्रियो और एडल्ट दोनों में है, जबकि ऑस्टियक्थीस में ये केवल एम्ब्रियो में है। एम्फीबिया में केवल लार्वा में है और रेप्टिलिया, एबिस और मैमेलिया में it is found only in embryo. फिर हम बात करेंगे स्किन डेरिवेटिव इन कॉर्डेटा। तो याद रखना यूरोकॉर्डेटा, सेफेलोकॉर्डेटा और साइक्लोस्टोमेटा में स्किन डेरिवेटिव नहीं पाए जाते। अगर आप पाइसिस की बात करते हो तो याद रखना पाइसिस में डर्मल स्केल प्लेकॉइड कॉन्ड्रिक्थीज में पाए जाते हैं, जबकि ऑस्टियक्थीज में कभी भी प्लेकॉइड नहीं पाए जाते। और याद रखना कॉन्ड्रिक्थीज का जो टीथ है वो भी प्लेकॉइड स्केल के मॉडिफिकेशन से बनता है। अगर आप एम्फीबिया की बात करते हो तो एम्फीबिया में एब्सेंट है, हालांकि उसके Ichthyophis which is commonly called as limbless amphibian, Ichthyophis में कुछ डर्मल स्केल पाए जाते हैं। रेप्टिलिया, एबिस और मैमेलिया में एपिडर्मल स्केल पाए जाते हैं। याद रखना कौन सा, एपिडर्मल स्केल। तो इसमें रेप्टिलिया में epidermal scale and scute, Aves में एपिडर्मल feather and Mammalia में epidermal hair, horn, hoof, nail, claw, all these are found. ठीक है, फिर हम बात करेंगे किसके बारे में, अपेंडेजेस इन कॉर्डेटा। इन सभी का डिटेल मेरे, अ, लेक्चर, अ, बेसिक्स इन टैक्सोनॉमी में है, बेसिक्स ऑफ animal kingdom में, वहाँ जाकर आप देख सकते हो। यूरोकॉर्डेटा और कॉर्डेटा में अपेंडेजेस नहीं पाई जाती। साइक्लोस्टोमेटा में अनपेयर्ड फिन ओनली। अगर आप बात करते हो पाइसिस में तो both unpaired and paired fin. Amphibia and Reptilia में 2 pair of limb and Aves में 2 pair of limb, out of them 4 limb will be modified into wing and in Mammalia 2 pair of limb. ठीक है, फिर बात करेंगे बॉडी सेगमेंट इन कॉर्डेटा। तो याद रखना पाइसिस में हेड, ट्रंक एंड टेल। अगर एम्फीबिया में आप बात करते हो तो हेड एंड ट्रंक। अगर रेप्टिलिया में बात करते हो, रेप्टिलिया और, अ, एबीज में तो head, neck, trunk and tail and Mammalia में head, neck, thorax and abdomen. ठीक है, फिर बात करते हैं हम नेचर ऑफ कॉर्डेट। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बार बार इसमें क्वेश्चन आता है। तो याद रखना पाइसिस और एम्फीबिया कैसा है, पोइकिलोथर्मल और cold blooded animal and anamniotes. What's the meaning of anamniote? Means amnion is absent, extra embryonic membrane is absent. अगर आप रेप्टिलिया की बात करोगे तो पोइकिलोथर्मल एंड एमनियोट्स मींस ये पोइकिलोथर्मल है, अपने टेम्परेचर को, अपने टेम्परेचर को रेगुलेट नहीं कर सकता, but amnion and extra embryonic membranes are found. And A M means Aves and Mammalia homeothermal, मतलब ये अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करने की कैपेसिटी रखते हैं, एंड वार्म ब्लडेड एनिमल, इस बात को याद रखना, और ये एमनियोटा में आता है, इन बातों को याद रखना। ठीक है, और, और याद रखना जितने पोइकिलोथर्मल एनिमल हैं आमतौर पर इनमें एस्टिवेशन और हाइबरनेशन पाया जाता है। ठीक है, अब उसके बाद हम थोड़ा सा खास खास कैरेक्टर के बारे में बात कर लें। देखो हेमिकॉर्डेटा का एग्जाम्पल क्या है, बेलेनोग्लॉसस और टंग वर्म और एकॉर्न वर्म। यूरोकॉर्डेटा में हर्डमानिया और सी स्कर्ड और सी पोटैटो और एसिडिया। सेफेलोकॉर्डेटा में amphioxus which is also called as Branchiostoma और the lancelet. Cyclostoma में, साइक्लोस्टोमेटा में याद रखना पेट्रोमाइजन जिसका दूसरा नाम है लैम्प्रे और मैक्सिन जिसका दूसरा नाम है हैगफिश। और कॉन्ड्रिक्थीज में Scoliodon which is also called as dogfish and Trygon which is also called as stingray. और ऑस्टियक्थीज में hippopotamus which is called as sea horse and Exocoetus. फिर बात करेंगे स्पेसिफिक फीचर, तो हेमिकॉर्डेटा में नोटोकॉर्ड इज एब्सेंट, यूरोकॉर्डेटा में retrogressive metamorphosis is found and test of tunicin is found. Cephalochordata में head, heart and brain are absent. Cyclostomata jawless fishes and Chondrichthyes are also called as elasmobranch और इसमें कॉपुलेशन के लिए क्लैस्पर पाया जाता है। और ऑस्टियक्थीज में याद रखना एयर ब्लैडर आर प्रेजेंट। ठीक है, फिर थोड़ा सा बात करेंगे specific feature of Tetrapoda means Amphibia, Reptilia, Aves and Mammalia. तो याद रखना एम्फीबिया में मेटाक्रोसिस और capacity of colour change is found in some amphibian. कुछ एम्फीबियन ऐसे हैं जो अपना कलर चेंज कर सकते हैं। रेप्टिलिया में क्लीडोइक एग, मतलब ऐसा एग जिस पर कैलकेरियस शेल पाया जाता है, जिसने इनको लैंड पर सक्सेसफुल लाइफ में बहुत सहायता की, और ये एबिस और मैमेलिया के बीच की कनेक्टिंग लिंक है। दोनों एबिस और मैमेलिया कनेक्टिंग लिंक नहीं, एबिस और मैमेलिया का जो ओरिजिन हुआ है वो कहां से हुआ है? रेप्टिलिया से। एबिस में याद रखना एयर सैक विद लंग्स, याद रखना ऑस्टियक्थिस में एयर ब्लैडर और एबिस में एयर सैक, और न्यूमेटिक बोन मतलब हॉलो बोन। और मैमेलिया में mammary gland, muscular diaphragm and corpus callosum are exclusively character of Mammalia. ठीक है, फिर यहां पे हमने लिया स्पेसिफिक फीचर। अगर फाइलम पॉरीफेरा में बात करेंगे तो कैनाल सिस्टम, सीलेंटेटा में बात करेंगे तो polymorphism means occurrence of polyp and medusa and metagenesis, मतलब दोनों का अल्टरनेशन, निमेटोब्लास्ट और stinging cell and formation of coral and coral reef. अगर टीनोफोरा की बात करेंगे तो comb plate, bioluminescence and nematoblast is absent, ये याद रखना। सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा, टीनोफोरा के ज्यादातर कैरेक्टर एक जैसे हैं, बट इसमें निमेटोब्लास्ट एब्सेंट है। प्लेटी, प्लेटी एंड एस्केहेलमिन्थीज में पैरासाइटिज्म एंड लाइफ साइकिल और सिंसाइशियल मींस मल्टी न्यूक्लिएट एपिथेलियम। ठीक है, एनिलिडा में metameric segmentation, perfect metameric segmentation is there, clitellum is found, setae and parapodia are also found. As far as question of Arthropoda, exoskeleton of chitinous cuticle, tergum, sternum, statocyst is as balancing organ and largest phylum. इनमें से किसी भी, आ, किसी भी उसका क्या आप जो है डिटेल देखना चाहते हो आर्थ्रोपोडा में, तो याद रखना जो टिश्यू का प्लेलिस्ट है, टिश्यू का स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ एनिमल, उसमें एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा और ये एम्फीबिया फ्रॉग तीनों का डिटेल है, मतलब फेरिटिमा, कॉकरोच एंड फ्रॉग। तो वहां जाकर आप उसको देख सकते हो अगर कोई डाउट आपको बनता है। उसके बाद याद रखना मोलस्का का खास कैरेक्टर क्या है, calcareous shell, pearl formation, statocyst is an balancing organ and second largest phylum. और इकाइनोडर्मेटा की बात करते हैं तो फाइलम इकाइनोडर्मेटा वाटर वास्कुलर और ambulacral system and tube feet, तो ये इन सभी का स्पेसिफिक कैरेक्टर हो जाता है। फिर थोड़ा यहां पर हमने एनसीईआरटी के एग्जाम्पल लिए हैं और एनसीईआरटी के सारे एग्जाम्पल हमने यहां पर लिए हैं, अच्छे से याद रखना है। डिस्क्रिप्शन में ये सारा इन, इन, इस सभी का पीडीएफ आपको मिल जाएगा। तो इसमें से जितने भी एग्जाम्पल आप तैयार कर सकते हो उनको तैयार करने की कोशिश करें, जिनको नहीं तैयार कर सकते उनको छोड़ दें। तो यहां पर सारा एग्जाम्पल हमने लिया है, इसको आप चाहें, क्योंकि एग्जाम्पल पर क्वेश्चन कम आते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं आते, तो आपकी सहूलियत के हिसाब से कुछ एक एग्जाम्पल आप याद कर सकते हो। अगर उसको भी सर्च करने में आपको दिक्कत रहे तो मुझे फ़ोन लगाएं, मैं इसकी दूसरी कॉपी आपको दूंगा जिसमें केवल सिलेक्टेड एग्जाम्पल है।
So okay, all the best. तो हमने बात किया अभी किसके बारे में, ANIMAL KINGDOM के बारे में बात किया, बहुत ही समराइज वे में बात किया है। बट ये समराइज वे अगर थोड़ा सा भाग्य आपका साथ देगा तो आपको ANIMAL KINGDOM के क्वेश्चन सेटल करने में बहुत ज्यादा सहायता करेगा। Okay, so this is R K Shukla at NEET Vinayak YouTube channel. अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अच्छे-अच्छे कमेंट भी करें। Okay, all the best.